नमस्कार किसान भाइयों, आप का स्वागत है एक बार फिर से कृषि एनजीडी में। किसान भाइयों, आज मैं आपको ऐसी खेती के बारे में बताने वाला हूं जो कि 45 दिनों में आपको कम से कम महीने के दस हज़ार, बीस हज़ार रुपये मुनाफा में ही देंगी। जी हाँ किसान भाइयों, हम बात कर रहे हैं सबसे पहले और आलू की खेती के बारे में। ageti aaloo ki kheti करके आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। आलू की प्राइस तीस रुपये पैंतीस रुपये किलो बिकती ही बिकती है, यानी कि आप महीने का कम से कम दो लाख तीन लाख रुपए अर्न कर सकते हैं आप एक एकड़ में खेती करते हैं। तो साथ में आप लहसुन की भी खेती कर सकते हैं, ठंडी का महीना है, लहसुन भी खेती करना उचित है। अगेती लहसुन की खेती करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप आधा एकड़ हो चाहे एक एकड़ की खेतों में लगाएंगे लहसुन, और साथ में आप प्याज की भी खेती कर सकते हैं। लहसुन और प्याज की खेती एक ऐसी खेती है जो कि आपको लाइफ टाइम तक अर्निंग देगी। इसलिए किसान भाइयों, आप लोग कम से कम एक एकड़ में लहसुन और आधे एकड़ में लहसुन खेती, आधे एकड़ में प्याज की खेती कीजिए, अच्छा खासा मुनाफा होगा और लाइफ टाइम तक इसका पैसा आपको मिलता रहेगा। यानी कि हर सीजन में इसको आप बेच सकते हैं। लहसुन प्याज की हर सीजन में मांग होती है, तो कहीं ना कहीं आप इससे अच्छा खासा पैसा पैसा कमा सकते हैं। इसके इसमें सिर्फ आपको कम से कम पाँच हज़ार रुपये, पाँच से छः हज़ार रुपये खर्चा करना पड़ेगा, लागत है, और इसके बाद आपकी कमाई अच्छी खासी होगी ही होगी, क्योंकि ये हमेशा मांग में रहती है। मार्केट में लहसुन और प्याज की मांग हमेशा होती है। साथ में आप फूल गोभी की भी खेती कर सकते हैं किसान भाई। फूल गोभी की खेती एक ऐसी खेती है जो कि अभी ठंडियों के मौसम में बहुत मांग होती है फूल गोभी की, और ख़ास करके स्टार्टिंग दिनों में अगर आप फूल गोभी मार्केट में ले जाते हैं अपने खेतों से निकाल करके, तो आपको अच्छा खासा प्राइस मिल जाएगा। यानी कि अस्सी से एक सौ बीस रुपये किलो आपको गोभी की प्राइस अच्छी खासी मिल जाएगी और अच्छा खासा मुनाफा आप कमा सकते हैं। साथ में किसान भाई, आप इसके साथ आप पत्ता गोभी की भी खेती कर सकते हैं। फूल गोभी के साथ पत्ता गोभी की खेती कीजिए। पत्ता गोभी में काफ़ी फ़ायदा है। पत्ता गोभी की कीमत चालीस रुपये पचास रुपये के जी मिलती है और पत्ता गोभी भी लाइफ टाइम तक बेचा बिकती ही है। तो यानी कि अगर आप सीजन में अगर पत्ता गोभी और गोभी खेती करेंगे फूल गोभी की, तो कहीं ना कहीं आपका फ़ायदा होने वाला ही है। किसान भाई, बहुत सारे किसान भाई के पास ज़्यादा खेत ज़मीन नहीं होता है, इसलिए एक आध दो क्यारी में आप बैगन की भी खेती कर सकते हैं। लाइन से आप बैगन की क्यारियों की बना लीजिए मेड़े, और लाइन से बैगन खेती कर दीजिए। अच्छा खासा बैगन का भी उत्पादन होता है और मार्केट में बैगन आज की डेट में चालीस रुपये किलो बिक ही रहे हैं। इस साल बैगन की कीमत चालीस से तीस रुपये किलो ही रही, ना ही घट रही है ना ही बढ़ रही है। तीस से चालीस रुपये किलो अब बैगन मार्केट में बिक ही रहा है। इसलिए आप मार्केट में से, से अच्छा खासा मुनाफा कमा चाहते हैं कम समय में, यानी कि मैं बैगन की खेती आपको चालीस से पैंतीस दिनों में आपको बैगन मिलने लगेंगे। इससे कम के भी तीस दिन तीस दिन में भी बैगन आपको मिल मिल जाते हैं तैयार होकर के, तो आप अच्छा खासा बैगन का भी खेती करके पैसा कमा सकते हैं। साथ में किसान भाई, आप अगेती मटर की भी खेती करके पैसा कमा सकते हैं। मटर भी के स्टार्टिंग दिनों में प्राइस एक सौ डेढ़ सौ रुपये किलो होता होती है। साथ में आपको फ़ायदा ये होने वाला है कि मटर खेती के साथ आप मटर को आगे ले आकर मटर बेचेंगे तो डेढ़ सौ रुपये किलो बिकेगा, अच्छा खासा मुनाफा होगा। साथ में आप इसे सुखा करके मटर को भी मार्केट में बाद में बेच सकते हैं, पके हुए मटर भी और हरे मटर भी, जो कि काफ़ी लोग पसंद भी करते हैं। और अभी सीज़न ही ठंडी का चल रहा है तो यहाँ पे मटर की भी मांग बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आप किसान भाई मटर की भी अगेती खेती कीजिए, अच्छा खासा मुनाफा होगा ही होगा, ये मैं गारंटी के साथ आप लोगों को कहता हूँ, क्योंकि मैंने कई बार अगेती मटर खेती के लिए सलाह दिया है, कई सारे किसान भाई कर रहे हैं। आप भी मटर की खेती कीजिए, अच्छा खासा मुनाफा होने वाला है। इससे भी कम दिनों में तैयार होने वाली खेती जो है muli ki kheti, यानी कि आप muli ki kheti करते हैं तो आपको मार्केट में बीस रुपये तीस रुपये किलो मूली बेचना ही बेचना है और अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। और ठंडी में मूली की तो मांग बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आप अगेती मूली की भी खेती कर सकते हैं। मूली खेती करने के लिए किसान भाई आपको ज़्यादा कुछ खर्चा नहीं पड़ता है, करीबन दो से तीन हज़ार रुपये आप खर्चा कीजिए प्रति एकड़ के हिसाब से, अच्छा खासा मूली में प्रॉफिट मिलने वाला है आपको और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। साथ में किसान भाई आपको तीस दिनों में तैयार करने वाली खेती के बारे में बात कर ले तो यहाँ पे dhaniya ki kheti आती है, जो कि लाजवाब खेती है। dhaniya ki kheti से आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि dhaniya ki kheti एक ऐसी खेती है जिससे आप अच्छा खासा मुनाफा कम समय में ज़्यादा उत्पाद भी देती है और मार्केट में ऐसी इसकी प्राइस भी मिलती है, यानी कि तीस रुपये चालीस रुपये अभी सौ ग्राम मिल रहा है धनिया की कीमत जो है मार्केट चल रही है। साथ में किसान भाई आप कर सकते हैं सेम की खेती। सेम का भी मांग ठंडी में बहुत लोग करते हैं और सेम की सब्जी, मक्के की रोटी और सरसों का साग, तो ये सब चीज़ें आप लगा सकते हैं। सरसों का साग भी लगा सकते हैं, सेम की सब्जी सेम भी ला सकते हैं और साथ में पालक का भी खेती आप कर सकते हैं। तो किसान भाई ये थी कुछ आज की जानकारियाँ जो कि आप कम समय में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं इस सब सारी खेती कर करके। तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।